हेलो बच्चों, उम्मीद है आप फिट फाट होंगे और NEET कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की ज़बरदस्त तैयारी कर रहे होंगे। आपको इसी में सपोर्ट करने के लिए कि डिटेल वीडियो की सीरीज आए और इससे सारे क्वेश्चंस आप बना सकें, क्योंकि क्या होगा कि अगर मैं पूरा सिलेबस कराऊंगा तो कोई भी क्वेश्चन इसके बाहर से नहीं आएगा। और दूसरी महत्वपूर्ण बात कि आप बायो बहुत ज़्यादा पढ़ते हैं, जो पढ़ना चाहिए भी, लेकिन एक बात आपको ध्यान रखनी है कि बायो में आप पूरा टाइम अगर लगा देंगे तो 360 में 360 नंबर ही ला पाएंगे, उससे ज़्यादा तो संभव नहीं है 100%। लेकिन अगर आपका गवर्नमेंट कॉलेज का सिलेक्शन का ध्येय है या टारगेट है तो 650 नंबर का टारगेट लेके आप चलेंगे तो मोटे तौर पर 300 नंबर और आपको चाहिए। वो 300 नंबर केमिस्ट्री एंड फिजिक्स से आने वाले हैं। और केमिस्ट्री में भी पढ़ाई कीजिए और फिजिक्स पे स्पेशल ध्यान दीजिए, क्योंकि फिजिक्स में कई बच्चे जी चुराते हैं, मन चुराते हैं NEET के बच्चे। तो अगर आपके फिजिक्स में किसी वजह से मान लीजिए अच्छे नंबर नहीं आए, 85 नंबर रह गए, तो सारा गणित फेल हो जाएगी, टोटल मार्क्स आप जोड़ेंगे 650 पहुंच ही नहीं पाएंगे। तो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट कि फिजिक्स पे स्पेशल ध्यान दिया जाए। और अगर फिजिक्स में आप 150, 160, 170 गेन कर लें तो क्या बात है, मतलब सिलेक्शन पक्का ही समझिए बिल्कुल। और इसीलिए कि फिजिक्स आपको आसान लगे और आप 150, 160 गेन कर पाए आसानी से, मैं ये कोशिश कर रहा हूं कि आपको पूरी चीज पढ़ा दूं सरल भाषा में और इंटरेस्टिंग मैनर में, जिससे आपका काम बन जाए और NEET में सिलेक्शन हो जाए, डॉक्टर बनने का सपना आपका पूरा हो जाए। इसी कड़ी में हम लोग आज चैप्टर नंबर 5 पर है, Magnetism Matter के लास्ट पार्ट पर मैं वीडियो करूंगा, आज ये लेक्चर करूंगा। तो चलिए बात को स्टार्ट कर लेते हैं, आइए शुरू करते हैं। तो ये देखिए चैप्टर 5 है Magnetism and Matter, और ये जो वीडियो है बेटा ना, ये स्पेशली डिजाइंड वीडियो है केवल NEET वाले बच्चों के लिए। ना ये मैं 12th के लिए बना रहा हूं बोर्ड्स के लिए, ना ये जेई वालों के लिए है, आपके लिए ही ये वीडियो है जिसे ट्रेमेंडस हेल्प मिले। 3 पार्ट में चैप्टर को ब्रेक किया था, आज तीसरा, ये लेटेस्ट सिलेबस के हिसाब से ये भी ध्यान रखिएगा। तो ये तीसरा वाला लेटेस्ट सिलेबस क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि पहले इसमें अर्थ मैग्नेटिक फील्ड आता था, अब नहीं आएगा आपके यहां। तो ये नंबर 3 है magnetic induction and magnetic materials, para dia ferro, Curie's temperature and hysteresis की बात हम लोग करने वाले हैं। आपके लिए मैंने क्लास 11th की फिजिक्स पूरी खत्म कर दी है, 12th पे भी चैप्टर 5 पे चल रहे हैं। ये सारे वीडियो के लिंक्स मैंने एक जगह इकट्ठा कर दिए हैं, जिसे बहुत ही बढ़िया तरीके से आसानी से आप वीडियोस को देखकर अपना बेनिफिट कर सकें। ऑल वीडियो लाइब्रेरी का नाम दिया है, ये देखिए इस तरह का एक बुकलेट या शीट खुल जाएगी। ये क्लास 11th, NEET class 11th और NEET Class 12th Physics के लिए वीडियो के लिंक्स हैं।
यहाँ पर देखिए NEET class 11th gold series और ये यहाँ पर चल रहे हैं उसके टॉपिक्स। जिस प्ले बटन पे आप क्लिक करेंगे वहाँ पर वीडियो ओपन हो जाएगा। तो आप अपनी सुविधा अनुसार, अपनी जरूरत के अनुसार आप कोई भी वीडियो दे सकते हैं। अब ये ऑल वीडियो लाइब्रेरी पर आप पहुंचेंगे कैसे, तो इसके पहुँचने के दो तरीके हैं। एक तो Arvind academy NEET YouTube channel के होम पेज से, ये देखिए Arvind academy NEET specially design NEET के लिए ये चैनल है, और ये देखिए यहां पर लिंक मिलेगा आपको, इस लिंक को क्लिक कर दीजिए, ऐसा विंडो खुलेगा। पहले वाले को क्लिक करते ही आप ऑल वीडियो लाइब्रेरी पर पहुंच जाएंगे। दूसरा, मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आपको अटैच कर दूंगा ये लिंक, जिससे आपका काम हो सके। तो there are two methods, home page से जा सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है वहां से जा सकते हैं। फायदा क्या है कि आपको मिलता है, कोई टाइम वेस्टिंग नहीं होगी, इजी एक्सेस होगा, और जो भी सीरीज फ्यूचर की भी आएंगी, वन शॉट वीडियो, पीवाईक्यूज या जो भी आपके लिए और हेल्पफुल हो सकती हैं फिजिक्स को आसान बनाने के लिए, वो सारी यहाँ अपडेटेड रहेंगी, तो आपको मालूम रहेगा कौन कौन सी सीरीज आ रही हैं। कुछ बच्चों को रहता है जो मैं पढ़ा रहा हूं उसका पीडीएफ भी उनको मिल जाए, तो ये Arvind academy NEET Telegram channel है, इसको आप ज्वाइन कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, यहां पर पीडीएफ में अपलोड कर दूंगा, जिससे आप पढ़ाई नेक्स्ट लेवल की कर सकते हैं, नोट्स अपने बना सकते हैं। और इसके साथ Arvind Academy देखिए ऐप है, इस ऐप को भी डाउनलोड कर लीजिए और स्टोर सेक्शन में जाके देखिए, कई ऐसे मटेरियल्स आपको मिलेंगे जो आपकी NEET की जर्नी को आसान कर देंगे और सिलेक्शन लगभग आपका पक्का कर देंगे। तो आप उन मटेरियल्स को लेकर पढ़ाई करके NEET की जर्नी आसान कराइए, डॉक्टर बनने का सपना पूरा कीजिए। इस तरीके से आप काम कर सकते हैं Arvind Academy app से। चलिए, जिस वजह से ये वीडियो बनना बन रहा है उसकी पढ़ाई की शुरुआत कर लेते हैं। देखिए क्या है कि जब यहाँ बहुत कुछ लिखा है, लेकिन इसका सारांश या समरी क्या है कि कुछ मटेरियल्स को जब आपने मैग्नेटिक फील्ड में रखा, मटेरियल लिया, मैग्नेटिक फील्ड में रखा, तो हमने देखा कि मैग्नेटिक फील्ड लाइंस का बिहेवियर चेंज हो गया। उस बेसिस पर हमने तीन क्लासिफिकेशन कर दिए, जिसे आप पैरामैग्नेटिक, डायमैग्नेटिक, फेरोमैग्नेटिक के नाम से जानते हैं। जब हमने मैग्नेटिक फील्ड लाइन मान लीजिए कोई ऐसे सीधे जा रही थी, अब इस मैग्नेटिक फील्ड लाइंस में आपने एक मटेरियल रखा और आपने क्या देखा कि मैग्नेटिक फील्ड लाइंस इसको इससे अवे होने लगी, ऐसे जाने लगी कुछ मटेरियल्स में, तो इनका नाम आपने दे दिया कि भाई साहब ये डायमैग्नेटिक सब्सटेंस है जो मैग्नेटिक फील्ड पसंद नहीं करते। आगे बात इसके बारे में और डिटेल में करेंगे। एग्जाम्पल्स इसके क्या हो सकते हैं, H two, hydrogen, water, copper, zinc, S B, इस तरह के ये एग्जाम्पल्स हो गए डायमैग्नेटिक के। कुछ को आपने जब रखा मैग्नेटिक फील्ड के अंदर तो आपने क्या देखा कि जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस थी वो इससे जाना पसंद कर रही हैं, यानी जो, जो सीधी जाती वो थोड़ी सी यहां से अंदर से चली गई। ऐसे आपको दिखाने के लिए ऐसे बना लेना चाहिए, ये डायग्राम थोड़ा अच्छा नहीं बना है, ऐसे बना लेना चाहिए। तो ऐसे सब्सटेंसेस को आपने क्या बोला, पैरामैग्नेटिक मैग्नेटिक सब्सटेंस। इनके कुछ एग्जांपल्स ध्यान रखने चाहिए, जैसे कि आप ऑक्सीजन की बात कर सकते हैं, एल्युमिनियम भी इसमें ले लेते हैं कभी-कभी, और एल्युमिनियम भी ले लीजिए। तो ये पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस है। अब इसी का बड़ा भाई एक मिलता है जिसे बोलते हैं फेरोमैग्नेटिक। तो अगर आप फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस को रखते हैं तो इसमें से मान लीजिए कुछ लाइनें इसको पसंद कर रही हैं, तो यहां पर बहुत लाइनें इसके अंदर से जाने लगती हैं। तो अगर आप एक पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस लेते हैं तो देखेंगे कई सारी लाइंस इससे पास होके जाना शुरू कर देंगी, यानी इस मैग्नेटिक लाइंस का बिहेवियर चेंज हो जाता है। तो ऐसे मटेरियल को आप बोलते हैं फेरोमैग्नेटिक मटेरियल्स, और इसमें क्या है, आयरन, कोबाल्ट, निकल वगैरह आते हैं। तो ये बेसिकली कहानी है कि जो तीन क्लासिफिकेशन किए गए हैं मटेरियल्स के, ये इस बेसिस पे हैं कि इनका, इसको ऐसे भी कह सकते हैं कि मैग्नेटिक फील्ड लाइंस का बिहेवियर कैसे चेंज होता है, या इन मटेरियल्स का बिहेवियर एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड में, एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में रखने पर कैसे बदलता है। ठीक है, अब इन तीनों के ये जो डायमैग्नेटिक, पैरा, फेरो, इन तीनों मटेरियल्स की प्रॉपर्टीज को बेहतर तरीके से समझने के लिए कुछ टर्म्स हमको पढ़ने पड़ते हैं। तो वो जो टर्म्स हैं, चार पांच छह टर्म्स, उनको थोड़ा सा ध्यानपूर्वक समझिए। छोटे-छोटे फॉर्मूले भी निकल आते हैं, कभी-कभी वहां से Numericals भी पूछे जाते हैं और कंफ्यूजिंग भी है वो टर्म, तो इसलिए थोड़ा ध्यान देके जानने की आवश्यकता है। जैसे मैग्नेटाइजेशन, मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी, ये सब की बात करेंगे तो आप समझ पा रहे हैं ना कि इनकी प्रॉपर्टीज को बेहतर तरीके से समझने के लिए कुछ स्पेशल टर्म्स डिफाइन किए गए हैं जिससे हम इनकी प्रॉपर्टीज को बेहतर समझ पाएं। तो आइए चलते हैं उन टर्म्स के, इसको आप पॉज करके चाहें तो नोट कर लें उन टर्म्स की तरफ और देखते हैं एक एक करके वो टर्म्स हमारे लिए क्या हैं। जैसे पहला एक टर्म आता है Magnetic Induction, इसको आप बी से रिप्रेजेंट कर रहे हैं यहां पर। बी क्या है? बी है जब आप किसी, अ, मटेरियल को मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं तो उसके अंदर से जाने वाली जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस होती है, number of magnetic field lines, उसको बोलते हैं बी, इनसाइड द मटेरियल। यही बात यहां लिखा हुआ है, the number of magnetic field lines inside a magnetic, uh, magnetic substance crossing per unit area.
Normal to their direction is called magnetic induction और मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी। यानी जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस है वो कितनी इसकी क्रॉस, इसके एरिया से परपेंडिकुलर डायरेक्शन में पास हो रही हैं, उसे हम बी बोलेंगे। तो बी क्या है? मैग्नेट के अंदर जो मैग्नेटिक फील्ड पैदा हो रहा है, ऐसा समझ लें, दैट इज बी। और बी का तो जानते ही हैं, सीजीएस यूनिट गॉस है और एसआई यूनिट आपकी टेस्ला है। तो बी हो गया मैग्नेट के अंदर की बात। अब मैग्नेट के अंदर की बात में एक टर्म और डिफाइन किया जाता है जिसे बोलते हैं इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन। ये देखिए आई से रिप्रेजेंट करते हैं। इसका मामला है कि मैग्नेट, ये magnetic material के अंदर या मटेरियल के अंदर जो मैग्नेटिक फील्ड बन रहा है उसकी इंटेंसिटी कितनी है। मैग्नेटिक फील्ड जो बन रहा है वो तो बी है, लेकिन उसकी इंटेंसिटी कितनी है, तो इसको हम डिफाइन करते हैं मैग्नीट्यूड के हिसाब से एम अपॉन वी, यानी total magnetization of the material divided by volume. ये आई आ जाता है, ये मैग्नीट्यूड मैंने लिखा हुआ है। तो I is equal to M by V क्या है? इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन। ये यानी मैग्नेट के अंदर जो इंटेंसिटी बन गई है उसकी बात कर रहे हैं। बार मैग्नेट के लिए एम बाई ए होता है, जैसे हम जानते हैं। अब अगली बात करते हैं, देखिए इन वर्ड्स को थोड़ा पहचानना होगा। अगली बात हम करते हैं मैग्नेटिक इंटेंसिटी या मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रेंथ, यानी जो हमने मटेरियल रखा था उसके बाहर जो मैग्नेटिक फील्ड लगा के हम बैठे हैं इसकी इंटेंसिटी की बातचीत, इसके अंदर नहीं, इसकी इंटेंसिटी की बातचीत कर रहे हैं। किसी मटेरियल को किसी मैग्नेटिक फील्ड में रखेंगे तब तो हम उसकी, अ, बी और आई की चर्चा करेंगे जो पढ़ा अभी, लेकिन जिस मैग्नेटिक फील्ड में रख रहे हो उस मैग्नेटिक फील्ड की इंटेंसिटी क्या है उसको एच से बता रहे हैं। तो इसका नाम है मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रेंथ या मैग्नेटिक इंटेंसिटी। और इसका रिलेशनशिप देखिए, एक फॉर्मूला है, ये होता है जो हम पकड़ के चलेंगे, H is equal to B हो गया जो मटेरियल के अंदर मैग्नेटिक फील्ड है, mu naught permeability of the free space, और आई है इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन। ठीक, तो इंटेंसिटी एच का लेना देना किससे है? जो मैग्नेटाइजिंग फील्ड है, मैग्नेटाइजिंग फील्ड जो आपने लगाई है इस मटेरियल को मैग्नेटाइज करने के लिए। <laughs> तो H is equal to B upon mu naught minus I, इसको भी पकड़ के रखना है। चलिए कुछ बातें इसमें और देख लेते हैं। वैक्यूम में क्या होता है, इन वैक्यूम आई जीरो होता है, तो ये रिलेशनशिप डेवलप हो जाती है इन केस ऑफ वैक्यूम। तो H is equal to B upon mu naught भी हो जाएगा इन वैक्यूम की कंडीशन में। और अगर हम सोलेनाइड की बात करें तो मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी सोलेनाइड की होती है H is equal to N I. यहाँ पर ये जो आई है वो करंट है, उसको इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन नहीं समझ लेना। H is equal to N I है, एन होता है टर्न डेंसिटी, जैसा आप पढ़े हुए हैं सोलेनॉइड के केस में। और अगर किसी magnetic material को इनसाइड द सोलेनॉइड रख देते हैं तो वहां पर क्या होगा, टोटल मैग्नेटिक फील्ड उसके अंदर क्या बनेगी, एक तो खुद, एक तो जो मैग्नेटाइजिंग फील्ड है उसकी वजह से बनेगी। ये कहानी कुछ ऐसी है कि ये सोलेनॉइड है, इसके अंदर कोई मटेरियल रख दिया है, तो इसके अंदर बी कितनी है, तो बी बन रही है, एक तो ये जो मैग्नेटिक फील्ड डेवलप हुआ है सोलेनॉइड में उसकी वजह से, उसकी वजह से बन रही है बी नॉट, और दूसरी ये जो magnetic material की प्रॉपर्टी है जिसकी वजह से एक्स्ट्रा मैग्नेटाइजेशन ले ले रहा है उसकी वजह से बी एम। तो B naught plus B M जोड़ेंगे तब हमको बी की वैल्यू मिलेगी। जब हम किसी सोलेनॉइड के कोर में ऐसा कोई मटेरियल रखते हैं तो उसके ऊपर दो प्रभाव पड़ते हैं, एक तो जो बाहर से फील्ड लगाई है उसकी वजह से मैग्नेटाइज होना हो रहा है वो है, प्लस वो खुद की उसकी प्रॉपर्टी है कि मैग्नेटाइजेशन कितना करा ले, तो बीएम को जोड़ देते हैं, तो BO plus BM total magnetic field यहां निकल आती है। आगे की बात करते हैं, देखिए कुछ टर्म्स हैं, ये सब टर्म्स क्यों पढ़ रहे हैं, क्योंकि हम लोग डाया, पारा, पैरा और Ferromagnetic Substances का जो प्रॉपर्टी है उसको बेहतर समझ पाएं। अगली बात है मैग्नेटिक परमेबिलिटी, जिसे म्यू से हम दिखाते हैं, तो इसका रिलेशनशिप देखिए होता है mu is equal to B by H. तो बी आप जान रहे हैं जो मैग्नेटिक फील्ड थी किसी मटेरियल के अंदर, और ये मैग्नेटाइजिंग फील्ड थी जो आप बाहर से लगाए हैं जिसकी वजह से मैग्नेटाइज कराना चाहते हैं वो मटेरियल। तो म्यू को कह सकते हैं बी अपॉन एच, इसको पकड़ के रखें। अब रिलेटिव मैग्नेटिक परमेबिलिटी की बात की जाती है जिसे आप म्यू आर से दिखाते हैं, ये रिलेटिव टर्म है। तो म्यू आर की वैल्यू, वैल्यू हो जाएगी mu upon mu naught. Mu है परमेबिलिटी ऑफ द मटेरियल और म्यू नॉट है permeability of the free space. इसके रेशियो को हम बोलते हैं म्यू आर, रिलेटिव परमेबिलिटी, क्योंकि ये रेशियो है सेम क्वांटिटीज का, तो कोई यूनिट डायमेंशन इसकी नहीं होने वाली। और यहां पे बातचीत की जाए तो इसको हम लोग बी अपॉन बी नॉट से भी कहते हैं। बी क्या है, इनसाइड द मैग्नेट कितना फील्ड डेवलप हो रहा है और बाहर आपने मैग्नेटिक फील्ड कितना लगा रखा है, उसके रेशियो को भी हम यहां बोलते हैं म्यू आर। तो mu R is the B, कितना मैग्नेट के अंदर फील्ड डेवलप हुआ है और बाहर से कितना लगाए हो बी नॉट है। अब ये जो तीन बातें लिखी हैं ये आपसे अक्सर पूछी जाती हैं।
इंपॉर्टेंट। पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस के लिए म्यू आर की जो वैल्यू है वो एक से बड़ी होगी, डायमैग्नेटिक के लिए म्यू आर की वैल्यू एक से कम होगी और फेरोमैग्नेटिक के लिए म्यू आर की वैल्यू एक से काफी ज्यादा बड़ी होगी। तो इन बातों को ध्यान कर लीजिए, ये अक्सर आपसे पूछा जाता है डिफरेंट डिफरेंट तरीकों से। खैर ये समझे होंगे। अब एक टर्म और इंटरेस्टिंग आता है जिसे बोलते हैं susceptibility of the magnetic material. तो उसका भी जो वैल्यू है वो आई अपॉन एच से दिखाते हैं। दोनों ही देखिए इंटेंसिटी है, इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन, चुंबक या किसी magnetic material के अंदर मैग्नेटाइजिंग फील्ड की इंटेंसिटी, इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन, और बाहर जो फील्ड लगाई है मैग्नेटाइजिंग फील्ड, उसकी इंटेंसिटी जो आप चाहते हैं कि इससे इस मटेरियल में क्या प्रभाव पड़ रहा है ये जानने के लिए। ससेप्टिबिलिटी का मतलब सिंपल ये होता है, आप सरल भाषा में समझे कि कितना वो मटेरियल बाहरी मैग्नेटिक फील्ड से प्रभावित होने की क्षमता रखता है। जैसे कुछ लोग हैं सर्दी में बाहर निकलते हैं, जरा सा भी मौसम बदला तो छींक खांसी आने लगती है, तो ज्यादा वो सेंसिटिव ससेप्टिबिलिटी हाई है उनकी। और कुछ लोग जब मौसम बदलता है तो कुछ असर नहीं पड़ता उनके ऊपर, तो वो ससेप्टिबिलिटी उनकी कम है बदलते हुए मौसम से। ऐसे समझ सकते हैं, है ना, कि मटेरियल जो लिए हुए हैं हम लोग वो बाहरी मैग्नेटिक फील्ड में रखने पर कितना ससेप्टेबल है, फट से वो चीज तुरंत चेंज होने लगती है या थोड़ा सा कम धीरे चेंज होती है, ये समझिए। तो ससेप्टिबिलिटी आई अपॉन एच हो गया। पैरामैग्नेटिक मटेरियल के लिए ससेप्टिबिलिटी की वैल्यू स्मॉल एंड पॉजिटिव होती है, तो ये एस आई की वैल्यू स्मॉल एंड पॉजिटिव लिख सकते हैं, और डायमैग्नेटिक के लिए छोटी और निगेटिव होती है। फेरो के लिए वैल्यू पॉजिटिव और बहुत बड़ी होती है फेरोमैग्नेटिक के लिए। तो ये ससेप्टिबिलिटी की कहानी थी, ये रिलेटिव परमेबिलिटी की कहानी है। इन दोनों में रिश्ता भी एक होता है, वो रिश्ता भी अभी देखेंगे, बड़ा ही मस्त और आसान सा रिश्ता है जो अगली स्लाइड में आपके सामने मैं लाना जा रहा हूं। परमेबिलिटी के बीच में रिलेटिव परमेबिलिटी और ससेप्टिबिलिटी ऑफ द मटेरियल के बीच में, इस चीज को, इस फॉर्मूले को ध्यान रखें, अक्सर इस्तेमाल में आता रहेगा कि relative permeability equal to susceptibility plus one. इसमें छोटे-छोटे न्यूमेरिकल भी बनते हैं जो बहुत आसानी से किए जा सकते हैं। तो बस सिंपल सा फॉर्मूला, काफी काम का। चलिए एक छोटा सा न्यूमेरिकल है उसको कर लेते हैं, बड़ी आसानी से लग जाने वाला है। तो यहाँ पूछा है the magnetic moment of a magnet, length breadth height दे रखी है सेंटीमीटर के अंदर, और इसका जो मैग्नेटिक मोमेंट दे रखा है 1.2 एम्पियर मीटर स्क्वायर है। इसकी इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन निकालनी है। तो इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन का जो फॉर्मूला हमने पढ़ा है, टोटल मैग्नेटाइजेशन अपॉन वॉल्यूम होता है। वी यहां पर क्या है? वॉल्यूम।
बस अब बचा ही क्या, 1.2 ऊपर रख दीजिए, लेंथ ब्रेथ हाइट लिखिए तो 15 लिखो, 2 लिखो, 1 है, सब सेंटीमीटर में थे तो 10 की पावर माइनस टू, 10 की पावर माइनस टू, 10 की पावर माइनस टू, यानी 10 की पावर माइनस सिक्स आ गया। इसको सॉल्व कर लीजिए, फोर इंटू टेन की पावर फोर एम्पियर पर मीटर आपका आंसर आ गया। तो एक छोटा सा सवाल है, आपके यहाँ बिल्कुल ही सब आ जाते हैं और देखिए कितने आसानी से हो जाता है, थोड़ा सा समझते हुए मैं हटता हूं, इसको नोट कर लीजिए। और अगला एक छोटा सा, बहुत छोटा सा Numericals और है, वो मैं आपके सामने लेके आता हूं। तो साहब ये है अगला वो Numericals, बहुत ही हल्का। रिलेटिव परमिबिलिटी यानी म्यू आर की वैल्यू जो दे रखी है वो 5500 है। What will be its magnetic susceptibility, psi की वैल्यू पूछ रहा है और इसकी वैल्यू हमको निकालनी है। हम जानते हैं इसके बीच में रिलेशन जो होता है mu R is equal to psi M होता है। तो साई एम की वैल्यू अगर हम निकालने जाएं, कुछ ज़्यादा ही खींच दिया मैंने, साई एम की वैल्यू हम निकालने जाएं तो म्यू आर माइनस वन लिख सकते हैं, यानी 5500 में बेटा जी माइनस वन कर दीजिए तो 5499 आपका आंसर आ जाएगा। ये क्या है, मस्त सवाल है, आराम से आते रहते हैं सब, आप करते रहेंगे। खैर इसको आप समझ पाए होंगे, मैं हट जाता हूं। तो ये जो स्पेशल टर्म्स थे या कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स थे वो इसीलिए थे कि हम इन तीनों मटेरियल्स की, कौन से तीनों, डाई पैरा फेरो की मटेरियल्स की प्रॉपर्टी समझ पावें। और ये तीन मटेरियल किस बेसिस पर थे कि इन मटेरियल्स को अगर हम किसी बाहरी मैग्नेटिक फील्ड में रखेंगे तो इनकी प्रॉपर्टी चेंज हो जाती है। तो वो जो प्रॉपर्टी चेंज होती है उसके बेसिस पर हमने इनका क्लासिफिकेशन कर दिया तीन, तीन कैटेगरीज में। एक को डायमैग्नेटिक बोला, एक को पैरा बोला, एक को फेरो बोला। बहुत ही सरल सी बात। अब अगर इनकी प्रॉपर्टीज के बेसिस पे हम इनको क्लासिफाइड किए हुए हैं तो खा-, इनकी प्रॉपर्टीज है क्या आखिर, ये जानने की आवश्यकता पड़ती है। और ऐसा क्यों होता है, इसके पीछे की थ्योरीज भी हैं, वो भी समझ लेंगे फटाफट। तो चलिए आगे की कहानी को बढ़ाते हैं। अब ये Diamagnetic Substances के बारे में लिखा हुआ है। डायमैग्नेटिक सब्सटेंस वो होते हैं जो मैग्नेटिक फील्ड में आप रखे होंगे तो रिपेल हो जाते हैं। इस बात को भी ध्यान रखिए, अक्सर पूछ लेते हैं ये कौन से सब्सटेंसेस हैं जब मैग्नेटिक फील्ड में, एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में रखोगे इनको तो ये रिपल, रिपल्शन फूल, अ, फील करते हैं। ठीक है, कौन कौन से एग्जाम्पल्स हैं तो bismuth, antimony, gold, quartz, water, alcohol. कुछ याद रखिए, कभी-कभी ये भी दे देते हैं मटेरियल के तौर पे। ये बात हमारी समझ में आई। अब इनकी प्रॉपर्टीज देखते हैं। पहली प्रॉपर्टी क्या है, कि एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड, जैसे कि यहाँ पे बी नॉट लिखा हुआ है, अगर हम इस बी नॉट को बी नॉट में डायमैग्नेटिक सब्सटेंस रखेंगे तो इसके अंदर जो मैग्नेटाइजेशन डेवलप होता है वो इस मैग्नेटिक फील्ड की विपरीत दिशा में डेवलप होता है। कहने का मतलब है कि अगर मैं इस मटेरियल को रखूं और ये मैग्नेटाइजिंग फील्ड है जैसा कि फोटो में बना हुआ है, तो यहां पर इसके उल्टा दिशा में यानी साउथ और नॉर्थ ऐसे बनेगा। दिस इज दी मैग्नेटाइजेशन का डायरेक्शन। इस वजह से इसके अंदर जो मैग्नेटिक फील्ड डेवलप होती है इसके अंदर वो बी नॉट से कम हो जाएगी, क्योंकि मैग्नेटाइजेशन इसका विरोध करता है। तो जब भी आप किसी डायमैग्नेटिक सब्सटेंस को एक्सटर्नल, एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में डालेंगे, उसके अंदर जो मैग्नेटिक फील्ड है वो घट जाती है, और उसका कारण है इसके, इसकी प्रॉपर्टी कि इसका जो मैग्नेटाइजेशन है वो अपोजिट डायरेक्शन में डेवलप होता है जिस डायरेक्शन में मैग्नेटाइजिंग फील्ड आपने लगाई है। बात मेरे ख्याल से पकड़ में आई होगी। मैंने फोटो वोटो भी थोड़ी बनाई, नॉर्थ साउथ भी लिखा, जिससे आप कंफर्टेबल हो जाएं। चलिए अगली बात देखते हैं जो आप फोटो से ही समझ जाएंगे कि अगर हमने इस तरह से स्प्रिंग लगा के लगा रखा है, एक, एक मटेरियल को टांग, डायमैग्नेटिक मटेरियल को टांग रखा है नॉर्थ साउथ, तो आपको पता है कि ये, अ, मैग्नेटिक फील्ड में रिपल्शन फील करते हैं, तो ये वीकर फील्ड में जाने की कोशिश करते हैं, तो ये पुश अप हो जाएंगे, ऊपर चला जाएगा, डायमैग्नेटिक सब्सटेंस है तो। और इसी जगह ये अगर ये पैरा या फेरो होता तो ये जल्दी से स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड में आने की कोशिश करता। यहां पर स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड है, इसके दूर चले जाएंगे तो वीक मैग्नेटिक फील्ड है, तो ये वीकर मैग्नेटिक फील्ड में जाने की कोशिश करता है। दूसरी बात, यहां अगर यूट्यूब ले लें आप, <laughs> यूट्यूब जिस पे ये वीडियो देख रहे हैं वो नहीं, ऐसा यूट्यूब बहुत छोटा बन जाएगा, मैं यहां बना देता हूं। चलो ऐसे यूट्यूब बनाते हैं ना, आगे अगले में फोटो बना हुआ है, और यहां पर अगर आपने डायमैग्नेटिक सब्सटेंस रखा है और ऐसे मान लीजिए नॉर्थ और ऐसे आपने साउथ डाला है, तो लिक्विड नीचे चला जाता है इस तरफ डायमैग्नेटिक के लिए, इधर नीचे जाएगा तो उधर ऊपर जाएगा। ये डाय, डायमैग्नेटिक मटेरियल है, डायमैग्नेटिक लिक्विड लिख देना चाहिए, मटेरियल लिक्विड जो भी समझे। तो जब, क्योंकि ये स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड को पसंद नहीं करता, वीकर में जाना चाहता है, इसलिए इसका जो लेवल है आप देख पा रहे होंगे, इसका लेवल स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड को छोड़ देगा। अगर ये पैरा होता तो चढ़ जाता ऊपर, फेरो होता तो और चढ़ जाता, क्योंकि स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड उनको पसंद है। खैर आप इस बात को पकड़ पाए, ये जो पॉइंट था उसको समझाने के लिए मैंने फिगर बनाया जिससे अच्छी तरीके से आप समझ पाएं। अच्छा भाई, रिलेटिव परमेबिलिटी जो होती है म्यू आर इसकी डायमैग्नेटिक की एक से कम होती है, तो भाई साहब आपको बिल्कुल शानदार तरीके से याद होना चाहिए, रह रह के पूछा जाता है। तो mu R is less than one for diamagnetic substance.
पैरा के लिए एक से बड़ा और फेरो के लिए एक से बहुत बड़ा। तो दूसरी बात, दिस ससेप्टिबिलिटी की भी बात करेंगे। ससेप्टिबिलिटी और परमेबिलिटी में एक ही का तो फर्क होता है। अभी आपने देखा था mu R is equal to one plus psi M. तो उसके हिसाब से बात की जाए तो जो ससेप्टिबिलिटी होती है डायमैग्नेटिक की वो छोटी और निगेटिव होती है, भी बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। Small and negative. Psi M की बात करें अगर आप इस तरह लिखो चाहे इस तरह लिखो तो ये क्या होगी, लेस देन जीरो होगी और, अ, निगेटिव, स्मॉल एंड निगेटिव लिख देते हैं, ज़्यादा मैथमेटिकल अप्रोच नहीं लेंगे। स्मॉल एंड, ये एंड का सिंबल है, एंड निगेटिव, ये एक डायमैग्नेटिक की मैं बात कर रहा हूं। तो और एक बहुत इंपॉर्टेंट बात जो आपसे घुमा के पूछ लेते हैं कि टेम्परेचर से ये इंडिपेंडेंट होती है। टेम्परेचर घटाओ या बढ़ाओ इसकी ससेप्टिबिलिटी पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो this is very important property, does not vary field और the temperature as shown in the figure. तो ये टेम्परेचर इंडिपेंडेंट होती है। देखिए ग्राफ भी बना हुआ है, आप टेम्परेचर बढ़ाते जा रहे हैं, इसकी जो ससेप्टिबिलिटी है वो भाई साहब बदल नहीं रही है, और निगेटिव है क्योंकि निगेटिव डायरेक्शन में मैग्नेटाइज हो रहा है, इसलिए ये जीरो से नी-, नीचे की तरफ बनी है। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, temperature independence of diamagnetic substance. मेरे ख्याल से ये बात आपके जहन में <laughs> दिमाग में पहुंच गई होगी। और चलिए कुछ और ग्राफ देख लेते हैं, ये आप समझ पाए होंगे, इन सबका प्रेजेंटेशन आपको मिल भी जाएगा। तो अगली प्रॉपर्टी अगर देखें तो ग्राफ अगर देखें हम लोग, अच्छा इसमें तो ये बताया है, ग्राफ अगर हम लोग देखें तो H और I का ग्राफ देख लीजिए, H है ये I है। H क्या था, बाहर से जो फील्ड लगाते हो एक्सटर्नल, I क्या है, इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन, मटेरियल के अंदर जो मैग्नेटाइजेशन हो रहा है वो तो विपरीत दिशा में हो रहा है, इसलिए निगेटिव वैल्यू आ गई है देखिए, और ये लीनियर रिलेशनशिप होल्ड करता है। तो डायमैग्नेटिक सब्सटेंस में जैसे जैसे आप H बढ़ाते जाते हो वैसे वैसे intensity of magnetization negative direction में लीनियरली बढ़ता चला जाता है, इस डायरेक्शन में ये जैसा आप देख पाए हैं। ये नोट लिखा है, Diamagnetism is a universal property. This is a very important line कि जो डायमैग्नेटिक सब्सटेंस होता है, जो प्रॉपर्टी है वो यूनिवर्सल प्रॉपर्टी होती है, सभी में पाई जाती है। पैरा में कम होती है काफी, फेरो में बहुत ही कम होती है, इसलिए डोमिनेंस हो जाता है बाकी प्रॉपर्टीज का, लेकिन मिलती सब में है। तो ये यूनिवर्सल प्रॉपर्टी जरूर ध्यान रखें। अगली चर्चा शुरू हो जाती इसी तर्ज पर पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस का। तो पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस वो होते हैं जो मैग्नेटिक मैग्नेटिक फील्ड में रखोगे तो अट्रैक्शन फील करते हैं। तो ये attracted by magnetic field, magnetic field में, में अट्रैक्ट होते हैं। कुछ एग्जांपल्स इसके, जैसे प्लैटिनम, एल्युमिनियम, क्रोमियम, Manganese copper sulphate solution. और फिर इसकी कहानी शुरू हो जाती है प्रॉपर्टीज की। तो अगर इस मैग्नेटिक मटेरियल को, इस, अ, फ-, पैरामैग्नेटिक मटेरियल को एक्सटर्नल फील्ड में लगते हैं तो उसमें जो मैग्नेटाइजेशन डेवलप होता है वो उसी डायरेक्शन में डेवलप होता है जिस डायरेक्शन में फील्ड है, लेकिन स्मॉल होता है, कम होता है। तो अगर ये एक्सटर्नल फील्ड आपने डाली यहां पर, देखिए, तो आप जैसा आपसे बातचीत में इसको ना बनाऊं, नहीं तो दिखेगा, ये इसको हटाना जरूरी है। ये समझ लीजिए, इसलिए ऐसे मैग्नेटाइजिंग फील्ड जाएगी और यहां पर अगर ये इस डायरेक्शन है तो इसी डायरेक्शन में साउथ और नॉर्थ ऐसे बनेंगे, ये इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन हो जाएगा साउथ से नॉर्थ की तरफ। बाहर वाली फील्ड अगर बी नॉट है तो अंदर वाली फील्ड जो होगी बी, वो बड़ी हो जाएगी बी नॉट से, क्योंकि ये अट्रैक्शन फील कर रहा है, ज्यादा मैग्नेटिक फील्ड लाइंस अंदर से जाएं ऐसा ये पसंद करता है, या मैग्नेटिक फील्ड लाइन भी पसंद करती हैं कि मैं इसके अंदर से होके जाऊं। पैरामैग्नेटिक, जब इसके बड़े भाई आ जाएंगे या इनके बिग डैडी <laughs> फेरोमैग्नेटिक, तो वहां पे बहुत ज्यादा पसंद चालू हो जाएगी, पागलपन चालू हो जाएगा, प्यार में अंधे, प्यार में पागल हो जाएंगे, मतलब बहुत सारी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस इसके अंदर से जाना पसंद करेंगी। इसी का एक एड-, बहुत ज्यादा डोमिनेंट रूप आपको फेरोमैग्नेटिक मटेरियल में दिखाई पड़ेगा। तो thus the magnetic induction inside the substance is slightly greater than the outside, तो B, B is greater than B naught. बात को पकड़ते आपको बना होगा ऐसी उम्मीद है। अब यहां पर अगर आप, अ, नॉर्थ साउथ रखें और ऊपर, ऊपर टांग दें इस तरीके से भाई, जैसे कि मैं कलर को बदल लूं जैसे अच्छे से देख पाओ। ये मान लीजिए यहां पर ऐसे पुली पकड़े हुए लगाए, स्प्रिंग लगाए हैं और ये नॉर्थ और साउथ लिया है, तो ये भाई साहब पुश्ड इन हो जाएगा, पुल्ड इन लिख दो जैसा लिखा है, पुल्ड इन, क्योंकि ये क्या करता है, मैग्नेटिक जहां पे स्ट्रॉन्ग रीजन है मैग्नेटिक फील्ड के वहां रहना पसंद करता है। तो वीकर मैग्नेटिक फील्ड से स्ट्रॉन्गर मैग्नेटिक फील्ड की तरफ अपने आप खींचा चला आएगा। इसका ये बिहेवियर है, इसीलिए तुम पढ़ रहे हैं इसको। <laughs> और अगली बात, ये जैसे यूट्यूब लगाए हुए हैं तो यहां पर अगर ये नीचे इसका लेवल था तो ये लेवल इसकी तरफ मैग्नेटिक फील्ड की तरफ खिंच जाता है, और यहां देखिए डाउन, यहां अप, तो ये यहां पर आप देख पाए क्योंकि ये magnetic field, अ, स्ट्रॉन्गर मैग्नेटिक फील्ड पसंद करता है। अब इसी बात को एक कदम और आगे ले जाते हैं और लिखा है for paramagnetic substance relative permeability mu R की वैल्यू स्लाइटली ग्रेटर देन वन होती है। म्यू आर आप लिख सकते हैं वन प्लस ऐसे एप्सिलॉन लिख दिया करते हैं, स्मॉल पॉजिटिव नंबर इसको बताते हैं। ये ध्यान रखिएगा, ये जो मैं यूज़ कर रहा हूँ ये एनसीईआरटी में यूज्ड है, तो ऐसा मत समझिएगा कोई स्पेशल चीज़ हम ला के दे रहे हैं आपको ज़बरदस्ती, नहीं नहीं, बिल्कुल मुझे ध्यान है कि ये वीडियो NEET के बच्चों के लिए होना चाहिए, न कम न ज़्यादा, उस बात का बिल्कुल ध्यान रख के बता रहा हूँ आपको। तो ये स्लाइटली ग्रेटर देन वन होती है, जैसा आपके सामने मैंने लिख दिया है इसको। और मैग्नेटिक ससेप्टिबिलिटी भी पॉजिटिव हो जाएगी, क्योंकि आप जानते हैं कि म्यू आर की जो वैल्यू होती है वन प्लस साई एम है। अगर ये एक से बड़ा है तो ये भी एक से बड़ा होगा, तो दिस इज ऑल्सो पॉजिटिव, कोई टेंशन की बात नहीं। आई एच कर्व की बात करूं, क्योंकि यहां पर जो मैग्नेटाइजेशन है उस पदार्थ के अंदर <laughs> उस मटेरियल के अंदर, मतलब पैरामैग्नेटिक मटेरियल के अंदर मैग्नेटाइजेशन उसी डायरेक्शन में है जिस डायरेक्शन में मैग्नेटाइजिंग फील्ड लगाए हो, तो ये पॉजिटिव है। आई एच बढ़ाते जाओ, आई लीनियरली बढ़ता जा रहा है, आप जैसा देख पा रहे हैं। अच्छा, इसमें एक बात और मैं बता दूं, आगे भी चर्चा की जाएगी कि जब यहां ये पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस, अ, डिपेंडेंट होते हैं टेम्परेचर पर। आपने डायमैग्नेटिक को पढ़ा था कि वो डिपेंडेंसी नहीं होती आई वगैरह की, ससेप्टिबिलिटी भी नहीं, डिपेंडेंट नहीं होती टेम्परेचर पर, टेम्परेचर इंडिपेंडेंस बिहेवियर है। लेकिन यहाँ टेम्परेचर का प्रभाव पड़ता है, टेम्परेचर बढ़ाओ घटाओगे तो पैरामैग्नेटिक सब्सटेंसेस में बदलाव आता है। ठीक, तो चलिए उस बात को भी आगे देखेंगे हम लोग। और ये Curie's law आता है, जो ये जो Curie's law लिखा है बेटा जी, ये कई बच्चे भूल भाल जाते हैं। क्यूरीज टेम्परेचर अलग चीज है, क्यूरीज पॉइंट अलग चीज है, ये टेम्परेचर कह लीजिए, और Curie-Weiss l अलग है और क्यूरी लॉ अलग है। तो Curie's law होता है पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस के लिए लिखा होगा, ये देखिए पैरामैग्नेटिक के लिए। तो ये जो मामला लिखा हुआ है Curie's law, it is for paramagnetic substance, confuse नहीं होना, अलग-अलग बातें हैं तीनों। तो Curie's law किसके लिए है? पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस के लिए। और susceptibility of the material is inversely proportional to the temperature in kelvin. तो ये जैसे लिखा है psi m is proportional to one upon T, और सी ए होता है क्यूरीज कांस्टेंट। ये रिलेशनशिप किसके लिए है? फॉर पैरा, ये ध्यान रखने वाली बात है, वरना जब आप इतना सब पढ़ते जाते हैं तो घचड़ पचड़ हो जाएगी अंत में। छोटे-छोटे नोट्स बना लीजिए या बुलेट पॉइंट्स बना लीजिए। तो पैरामैग्नेटिक के लिए psi m is equal to C by T, और इसका एक फोटो या एक ग्राफ बन जाता है रेक्टेंगुलर हाइपरबोला। ये देखिए psi m is proportional to, uh, inversely proportional to temperature. ये किसकी बात चल रही है? पैरामैग्नेटिक। इस पे सवाल आते हैं, एक Numericals भी लिया है, बड़े स-, सरल सवाल रहते हैं, एकदम आराम से काम हो जाएगा आपका। देखिए मैं दिखाता हूं आपको और आप फट से कर लेंगे, और बिल्कुल आते जाते रहते हैं ऐसे सवाल। देखिए लिखा है the magnetic susceptibility of a paramagnetic material at this one is this one. अब ससेप्टिबिलिटी की वैल्यू लिख देते हैं साई एम, इसकी वैल्यू बता रहा है 0.0075, और साहब इसके लिए टेम्परेचर को साई एम कह देते हैं, जिससे टेंशन खत्म हो। टेम्परेचर की बात करेंगे तो हमें केल्विन में लेना है, तो माइनस सेवेंटी थ्री में दो सौ तिहत्तर जोड़ देना चाहिए, तो ये 200 केल्विन आ जाएगा। ये आप बहुत केमिस्ट्री आप पढ़े हुए हैं तो ज़रूर इसको समझ पाएंगे आसानी से। और इसको हमें निकालना है साहब, और टेम्परेचर हमारे हाथ में है minus one seventy three degree centigrade plus दो सौ तिहत्तर, यानी मेरे ख्याल से 100 केल्विन आ गया। बहुत अच्छी बात है। आप Curie's law जानते ही हैं जो सी अपॉन टी को बताता है, यानी psi m is inversely proportional to temperature. यानी अगर मैं psi two upon psi one लिख दूं तो इसका उल्टा यानी टेम्परेचर वन अपॉन टेम्परेचर टू लिखना पड़ेगा, क्योंकि यहां हम जा रहे हैं इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू टेम्परेचर है, 1 है तो नीचे, नीचे 1 है, इसलिए ये फॉर्मूला लग गया। अब कुछ नहीं, देखो अब ये है T one upon T two ना इंटू साई वन। अब टी वन साहब क्या था 200 और ये था 100 पहला, और इसकी वैल्यू थी 0.0075। ये डबल कर दो इसको दुगना, अब मल्टीप्लाई वगैरह मारा तो इसका दुगना हो गया, अ, 015, ये आंसर आ गया। अब ऐसा सवाल अगर आपके NEET में आता है, बिल्कुल आता है, तो उस समय आपको कहीं से परेशानी क्यों होगी? लेकिन आप क्यों इसलिए पढ़ना जरूरी है, क्योंकि कई बच्चे केवल फार्मूला फार्मूला घोट लेते हैं। पढ़े रहेंगे तो उससे कई तरह के जो सवाल निकलेंगे सबको हैंडल कर पाएंगे, कोई ट्विस्ट हो जाएगा तो भी संभाल पाएंगे। इसलिए थोड़ी सी बात ध्यान रखनी जरूरी है, और औरों से बेहतर होना है वहां तो। <laughs> खैर आप समझ पाए होंगे। मैं हटता हूं, इसको आप नोट कर लीजिए पॉज करके। अगला, आ, टॉपिक या फेरोमैग्नेटिस, फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस की चर्चा शुरू करते हैं। तो अगला तीसरा होता है जो पैरामैग्नेटिक का बढ़ा चढ़ा रूप होता है।
<laughs> मतलब पागल, जैसे एक डर पिक्चर आई थी शाहरुख खान की, काफी पहले आपने नाम सुना है, नहीं सुना है, उसमें शाहरुख खान बिल्कुल जूही चावला हीरोइन थी, उनको देख के पागल हो जाते हैं, मतलब बिल्कुल हाई लेवल के पागल सनकपन में चले जाते हैं, मैं तुम्हारे लिए कुछ भी कर सकता हूँ, मर्डर वर्डर सब, ऐसी स्थिति हो जाती है। तो मैं इसलिए बता रहा हूँ मजाक के तौर पर कि जो फेरोमैग्नेटिक मटेरियल है वो पैरामैग्नेटिक प्रॉपर्टीज का बहुत बड़ा रूप है। पैरामैग्नेटिक को एम्पलीफाई कर दो, वो बन जाएगा फेरोमैग्नेटिक मटेरियल। तो इसको जब भी आप magnetic material, external magnetic field में रखोगे, ये स्ट्रॉन्ग अट्रैक्शन महसूस करता है। तो ये लिख दीजिए स्ट्रांगली अट्रैक्टेड। कुछ इसके एग्जांपल्स आयरन, निकिल, कोबाल्ट वगैरह, आयरन, निकिल, स्टील, कोबाल्ट, ये सब एलॉयज, ये सब इसके एग्जाम्पल्स हो गए। अब इनकी प्रॉपर्टीज की बातचीत कर ली जाए तो जब इसको आप एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में रखते हो, ये जैसे एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में आप रखें तो इसमें से ज्यादा लाइनें पास होने लगती हैं, मतलब मैग्नेटिक फील्ड जो बाहर से जा रहा था, और इसमें जो मैग्नेटाइजेशन होगा, ये मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन है, साउथ इधर बनेगा, नॉर्थ उसी डायरेक्शन में बनेगा, तो मैग्नेटाइजेशन उसी डायरेक्शन में बनता है और बहुत ज्यादा लाइनें इससे ज्यादा इससे जाना पसंद करती हैं। तो ये फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस का प्रॉपर्टी है। अच्छा, the relative permeability mu R की बात करें, mu R is very very large, एक से काफी बड़ी होती है और हंड्रेड सौ, पाँच सौ, छह सौ, हजार तक चली जाती है। और इसके अंदर का जो ये अगर बाहर का मैग्नेटिक फील्ड बी नॉट था और अंदर का मैग्नेटिक फील्ड बी था, तो बी नॉट, बी की वैल्यू बी नॉट से काफी ज्यादा हो जाएगी। ठीक, इस बात को जैसे आपके सामने आ जावे। और म्यू आर की वैल्यू हजार तक जाएगी, काफी बड़ी हो जाती है म्यू आर की वैल्यू। ठीक, और इसी तरह ससेप्टिबिलिटी की वैल्यू हो जाएगी, क्योंकि दोनों में रिश्ता में एक का ही फर्क है, mu R is equal to X M plus one या one plus X M psi M, मतलब the susceptibility is positive and very large, क्योंकि हम जानते ही हैं भैया कि ये रिलेशन तो हम पढ़ ही चुके हैं। तो जब ये बहुत बड़ा पाँच सौ हजार, तो ये एक ही तो और खिसक गए भाई साहब एक से ऊपर। <laughs> मतलब ये, ये इसकी value mu R minus one है, तो एक ही तो कम रहेगा म्यू आर से। खैर, magnetic susceptibility of ferromagnetic substance does not change according to Curie's law. ध्यान रखिएगा, ये जो क्यूरी लॉ था ये पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस के लिए था, फेरोमैग्नेटिक के लिए एक अलग रूल, एक लॉ आएगा क्यूरी वेस्ट लॉ, वो लॉ नहीं ठुकेगा यहाँ, <laughs> वो लॉ यहाँ नहीं आप लगा के काम करेंगे। खैर, अब यहाँ पर लिखा हुआ है the susceptibility decreases steadily with rise in temperature. जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ाते हो ससेप्टिबिलिटी इसकी घटती चली जाती है, और अबव ए सर्टेन टेम्परेचर, जिसे आप क्यूरी टेम्परेचर बोलते हो, वहाँ पर एक फेरोमैग्नेटिक मटेरियल पैरामैग्नेटिक मटेरियल में तब्दील हो जाता है। ये आपके यहाँ बहुत पूछा जाता है। क्यूरी टेम्परेचर, क्रिटिकल टेम्परेचर मत समझना, क्यूरी टेम्परेचर। क्यूरी टेम्परेचर क्या है? जहाँ पर एक फेरोमैग्नेटिक मटेरियल पैरामैग्नेटिक मटेरियल में बदल जाता है, तो ये क्यूरी टेम्परेचर है। कुछ एग्जांपल्स दिए हैं, जैसे आयरन के लिए 1000 डिग्री है, इसीलिए स्टील के लिए 770 degree centigrade and so on. तो क्यूरी टेम्परेचर मेरे ख्याल से क्लियर हो गया है आपको। फिर इसमें आई एच की ग्राफिंग कर दें तो ये आई एच की ग्राफिंग है, जैसे जैसे एच बढ़ाओगे आई बढ़ेगा, लेकिन सेचुरेट कर जाएगा थोड़ी समय बाद। अब अगले लॉ की बात करते हैं, Curie-Weiss law. Curie law लगा था पैरामैग्नेटिक में, क्यूरी वेस लॉ है आपका फेरोमैग्नेटिक मटेरियल में। तो अब ये काम कहां करता है? Above the Curie temperature. Curie temperature जहां पर फेरोमैग्नेटिक पैरामैग्नेटिक में बदल जाता है, उसके ऊपर इस लॉ को फॉलो करता। ससेप्टिबिलिटी जो है वो सी डैश हमारा एक कांस्टेंट है, और T minus T C, T C क्या है? क्यूरी टेम्परेचर, और टी है टेम्परेचर इन केल्विन। इस लॉ को इसे बोलते हैं क्यूरी वेस लॉ। ये पैरामैग्नेटिक वाले लॉ से फर्क है, देख पा रहे हैं ना, यह टर्म आ गया है टी माइनस टी सी। और ये आपका देखिए यहां पर इसी को ड्रॉ किया गया है, टी बराबर टी सी पर ऐसा बिहेवियर है, और फिर ये behaviour convexity of the curve change हो रही है। तो क्यूरी वेस लॉ को भी पकड़ के रखें। अब अगली बात शुरू होती है कि आखिर डायमैग्नेटिक, पैरामैग्नेटिक और फेरोमैग्नेटिक में जो प्रॉपर्टीज ये शो कर रहा है उसके पीछे थ्योरी क्या है, एटॉमिक थ्योरी क्या है, एक्सप्लेनेशन क्या है कि ऐसा क्यों हो रहा है। तो उसके बारे में कुछ थ्योरीज बनी है जो फटाफट एक अंदाजा ले लेते हैं। देखिए, पहली बात यह बताई गई है कि हम एटॉमिक मॉडल जानते हैं। एटॉमिक मॉडल जानने का मतलब क्या है कि न्यूक्लियस बीच में रहता है और इलेक्ट्रॉन इसका चक्कर लगाता है। कुछ ऐसी ही सिचुएशन मोटे तौर पर जैसे सूरज दादाजी अपने बीच में है और पृथ्वी उनका चक्कर लगा रही है। तो इस समय जो इलेक्ट्रॉन होता है बिल्कुल धरती की तरह बिहेव करता है। एक तो पूरा चक्कर लगाता है ऑर्बिट में, जैसे धरती लगाती 365 दिन का एक साल होता है, और डे नाइट के लिए अपनी जगह स्पिन करती है। तो ये इलेक्ट्रॉन अपनी जगह स्पिन भी करता है। तीन मोशन है इसमें, इलेक्ट्रॉन के दो मोशन, एक तो ऑर्बिटल मोशन, एक स्पिनिंग मोशन। स्पिन समझ अपनी जगह घूमना, रोटेशन कह लीजिए। तो ये मैं क्यों बता रहा हूं, इन सब की वजह से मैग्नेटिक मोमेंट बनता है। ऑर्बिटल मोशन की वजह से जो ये इलेक्ट्रॉन ऐसे ऐसे चक्कर मारेगा उसकी वजह से ऑर्बिटल मैग्नेटिक मोमेंट बनेगा। ये इलेक्ट्रॉन अपनी जगह जो घूमेगा उससे स्पिन मैग्नेटाइजेशन डेवलप होगा और इस न्यूक्लियस के अंदर जो फ्लो ऑफ चार्जेस होंगे, क्योंकि शांति नहीं है इसके अंदर भी, तो वो जो चार्जेस हैं उससे एक मैग्नेटाइजेशन डेवलप होगा। इस एटम के अंदर तीन फैक्टर हैं जो मैग्नेटाइजेशन में काम करेंगे। इस थ्योरी के हिसाब से बताते हैं कि जो ऑर्बिटल, अ, मोशन की वजह से मैग्नेटाइजेशन होता है वो उसका नेट इफेक्ट काफी कम होता है, क्योंकि जो स्पिनिंग है किसी में, अ, ऑर्बिटल मोशन किसी के इलेक्ट्रॉन का ऐसा है तो किसी का ऐसा हो जाता है, तो एक दूसरे को नलीफाई कर देते हैं। इसका इन तीनों का मिला के जो मैग्नेटिक मोमेंट बनता है जिसमें डोमिनेंट रूप रहता है, डोमिनेंट फैक्टर रहता है स्पिन की वजह से बनने वाला मैग्नेटिक मोमेंट, वो एक एटम में पाया जाता है। आप समझ गए? कहने का कुछ समरी ये थी कि एक एटम के पास मैग्नेटिक मोमेंट अपना होता है, ठीक है, और जब उसमें कई सारे एटम्स होंगे तो ऐसा भी हो सकता है कि इस एटम और इस एटम की वजह से दोनों मिलकर कुछ मैग्नेटिक मोमेंट ना दें, किसी का इधर है तो किसी का इधर है, दोनों ने एक दूसरे को कैंसिल कर दिया। ऐसा कब हो सकता है? अधिकतर उन केसेस में होता है जहां पर पेयर्ड इलेक्ट्रॉन मिलते हैं। जब पेयर्ड इलेक्ट्रॉन आपको मिलेंगे तो एक ऐसे चक्कर मार रहा है तो एक उल्टा मार रहा है, एक दूसरे को नलीफाई किए हुए। आप मोटे तौर पे समझ गए, ये कहानी इलेक्ट्रॉनिक एटॉमिक मॉडल से जुड़ी हुई है। ये बात मैंने आपको पूरी इसके अंदर बता दी है। अब आगे की बात अगर हम बढ़ाएं, जिसमें पीछे बहुत कुछ लिखा हुआ है, लेकिन मेरी बात ध्यान से सुनिए और बड़े आराम से समझ जाएंगे। अब ये एक्सप्लेनेशन इसकी बेसिस पे होता है डायमैग्नेटिक सब्सटेंस का। तो डायमैग्नेटिक जो प्रॉपर्टी है वो किसके अंदर ज्यादा पाई जाती है? उसके अंदर ज्यादा पाई जाती है जहां पर पेयर्ड इलेक्ट्रॉन हो। तो पेयर्ड इलेक्ट्रॉन होने की वजह से उनके खुद का कोई मैग्नेटिक मोमेंट नहीं होता, यानी डायमैग्नेटिक सब्सटेंस अगर मैग्नेटिक फील्ड में नहीं रखे हैं हम, तो उनका जो मैग्नेटिक मोमेंट मिलेगा वो किसी का नहीं मिलेगा, एटम का ही जीरो है कह लीजिए पेयर्ड इलेक्ट्रॉन की वजह से। एक एटम का diamagnetic moment, permanent diamagnetic moment नहीं है। अब उसको जब आप मैग्नेटाइजिंग फील्ड में रख देते हैं, उस मटेरियल को किसी एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में रख देते हो, तो जो इलेक्ट्रॉन चक्री स्पिन मोशन कर रहा था और भी जो चीजें हो रही थी, जब उस मैग्नेटिक मोमेंट की डायरेक्शन में वो उसका वेलोसिटी घूमने का रफ्तार कम हो जाता है। कम क्यों? क्योंकि निगेटिव पार्टिकल है तो मोमेंट के उल्टा चलता है। तो उसी मोमेंट में, जिस मोमेंट का डायरेक्शन अगर इधर है तो इलेक्ट्रॉन जो इधर चक्कर लगा रहा था उसका मैग्नेटिक मोमेंट कम हो जाएगा और इसकी विपरीत वाला डायरेक्शन का ज्यादा हो जाएगा। इसकी वजह से जो इसके अंदर मैग्नेटिक मोमेंट बनेगा वो एग्जिस्टिंग मैग्नेटिक मोमेंट जो था उसकी विपरीत दिशा में बन जाता है।
इसी वजह से ये रिपल्शन फील करते हैं। और जब इन मटेरियल्स को हम मैग्नेटिक मटेरियल, मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं तो इसके अंदर अपोजिट डायरेक्शन में मैग्नेटिक मोमेंट डेवलप हो जाता है। ये इसका एक्सप्लेनेशन है on the basis of atomic theory, जहां पर ये बताने की कोशिश चल रही है कि डायमैग्नेटिक सब्सटेंस अगर है और मैग्नेटिक फील्ड में नहीं रखे हो तो उनका मैग्नेटिक मोमेंट हर एटम का शून्य है। जैसे ही आप मैग्नेटिक मटेरियल, मैग्ने-, मैग्नेटिक फील्ड में उसको रखोगे तो जो इलेक्ट्रॉन है जिनकी दिशा मैग्नेटिक मोमेंट में है, जो एग्जिस्ट, जो मैग्नेटिक फील्ड की वजह से बन रहा है, उसकी स्पीड कम हो जाती है, उसकी विपरीत वाले की स्पीड बढ़ जाती है। तो एक अपोजिट डायरेक्शन में मैग्नेटिक मोमेंट डेवलप होता है, जो हमने देखा भी है कि मटेरियल्स में मैग्नेटाइजिंग फील्ड की अपोजिट डायरेक्शन में मैग्नेटिक मोमेंट होता है। ये डायमैग्नेटिक मोमेंट की कहानी है। और ये ध्यान रखिएगा कि डायमैग्नेटिक जो प्रॉपर्टी होती है वो टेम्परेचर इंडिपेंडेंट होती है, ये हम आपको काफी ध्यान से बताए हैं, पकड़ के रखिएगा। अगला एक्सप्लेनेशन आता है पैरामैग्नेटिक बिहेवियर का। तो पैरामैग्नेटिक बिहेवियर में क्या होता है कि यहां पर अधिकतर जगह आप देखेंगे जिनमें पेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं होते उनमें ये कहानी बनती है। उसका कारण क्या है कि एक एटम है ना, उसमें पेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं है तो उसका खुद ही परमानेंट मैग्नेटिक मोमेंट होता है। एक एटम का, डायमैग्नेटिक में एक एटम का नहीं होता था, यहां पर एक एटम का परमानेंट मैग्नेटिक मोमेंट होता है। लेकिन जब एक मटेरियल आप लेते हो उसमें तो बहुत एटम होते हैं, तो सबका मिला जुला मैग्नेटिक मोमेंट शून्य होता है, क्योंकि इसका मैग्नेटिक मोमेंट इधर है तो रैंडमली प्लेस्ड है, तो किसी का उसका उल्टा हो जाएगा। तो सब मिल बांट के क्या करेंगे, असर टोटल मैग्नेटिक मोमेंट शून्य कर देंगे। जब इसको हम मैग्नेट, एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में नहीं रखे हैं तो इंपॉर्टेंट बात, एक एटम का मैग्नेटिक परमानेंट मैग्नेटिक मोमेंट होता है, ठीक, लेकिन जब आप कोई मटेरियल लेते हैं तो उसके अंदर बहुत एटम होते हैं, वो सब एटम का जो मैग्नेटिक मोमेंट था एक एक एटम का, वो मिलजुल के एक दूसरे को नलीफाई कर देते हैं, क्योंकि वो रैंडमली प्लेस्ड होते हैं, रैंडम मोशन में होते हैं, ठीक। लेकिन अब क्या होगा, जब आप उसको एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में रखेंगे तो यही जो मैग्नेटिक मोमेंट है उस मैग्नेटिक मोमेंट की डायरेक्शन में अलाइंड करने की कोशिश करता है अपने को एक्सटर्नल मैग्नेटिक मोमेंट के, जो आपने मैग्नेटाइजिंग फील्ड लगाई है, जिसकी वजह से इसमें उसी डायरेक्शन में मैग्नेटाइजेशन डेवलप हो जाता है। जैसा हम पढ़ रहे थे ना कि जो एक्सटर्नल फील्ड आप लगा रखे हो उसी डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड डेवलप होगा, इसी डायरेक्शन में नॉर्थ नॉर्थ ऐसे मैग्नेटाइजेशन डेवलप हो जाता है। इसका कारण ये है जो बातचीत आपसे की गई। तो डायमैग्नेटिक पैरा अफेरो की बात करेंगे, ये पैरामैग्नेटिक टेम्परेचर पे डिपेंड करता है, तो टेम्परेचर डिपेंडेंट बिहेवियर है, ये बात हमको पकड़नी या ध्यान रखनी होगी। फेरोमैग्नेटिक मटेरियल की हम बात करें तो यहाँ पे और मजेदार किस्सा होता है। देखिए पैरा का बड़ा भाई है, तो जो एटम्स के पास परमानेंट मैग्नेटिक मोमेंट होता है वो क्या करते हैं, अकेले नहीं रहते हैं, वो अपने अपने जैसे और भाइयों को इकट्ठा कर लेते हैं। जैसे आपके स्कूल में या आपके कोचिंग सेंटर में पढ़ने, जबरदस्त पढ़ने वाले लोगों का एक ग्रुप बन जाता है, पसंद करते हैं आओ मेरे साथ खूब पढ़ा जाए। एक होता है कि पढ़ने के बातें तो चल रही हैं लेकिन वो सीरियस नहीं है, घूमना फिरना पसंद है या पंचायत करना पसंद है, पढ़ना रियल पढ़ना नहीं पसंद है, उनका एक ग्रुप बन जाता है, एक घूमने फिरने वालों का एक ग्रुप बन जाता है। तो जिसकी जैसी स्पेशलिटी या प्रॉपर्टीज होती है वो एक साथ अधिकतर रहना पसंद करते हैं। यहां भी वही कांड हो जाता है। यहां पर क्या होता है कि जिनका, जिन एटम्स का परमानेंट, जिनका है परमानेंट मैग्नेटिक मोमेंट, वो अपने जैसे परमानेंट मैग्नेटिक मोमेंट वालों को साथ लेके कॉलोनी बना लेते हैं, क्लस्टर्स बना लेते हैं। उन क्लस्टर्स को हम बोलते हैं डोमेन। एक छोटे रीजन्स होते हैं जिसमें बहुत सारे एटम मिलते हैं। ये देखिए डोमेन्स हैं, इनका एक मैग्नेटिक मोमेंट किधर है, जिस तरफ तीर बना हुआ है। अब ऐसे बहुत सारे डोमेन्स बन जाते हैं। डोमेन का मतलब है जिसमें बहुत सारे एटम्स का सेम परमानेंट मैग्नेटिक मोमेंट हो। सौ सौ बच्चों का एक जैसे, सिंगिंग वाले सौ बच्चे अलग, डांस वाले अलग, पढ़ाई वाले अलग और डिबेट वाले अलग और वगैरह वाले अलग। <laughs> जब ये एक साथ रहते हैं किसी मटेरियल में तो यहां पर भी इनका मैग्नेटिक मोमेंट शून्य मिलता है, क्योंकि सब एक दूसरे को डायरेक्शन रैंडम होती है तो नलीफाई कर देते हैं। लेकिन जब इसको एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में आप डालते हैं तो इनका बिहेवियर दो तरह से बदलता है। एक बिहेवियर क्या होता है, देखिए, जब आप इसको वीक मैग्नेटाइजिंग फील्ड में डालेंगे, यानी बाहर का जो फील्ड है वो वीक है, तो इसके इस दिशा में जो मैग्नेटिक डोमेन्स का जो, जो डोमेन है उनका मैग्नेटिक मोमेंट अगर इसी दिशा में है तो वो एक्सटेंड कर जाते हैं या इनलार्ज कर जाते हैं और बाकी का डोमेन साइज कम हो जाता है। ये किस केस में हो रहा है, जब बाहर वाला मैग्नेटाइजिंग फील्ड वीक है। ये लिखा हुआ है, लाल कलर लेना होगा शायद, वीक है तो ये उसी डायरेक्शन का जो डोमेन है जिसका मैग्नेटिक मोमेंट उस डायरेक्शन में है वो इनलार्ज कर जाएगा और बाकी डोमेन साइजेस कम हो जाएंगे, तो आपको मैग्नेटिक प्रॉपर्टी मिलेगी उसी डायरेक्शन में मैग्नेटाइजेशन। अगर आप स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड लगा देते हैं, एक्सटर्नल फील्ड, तो क्या करता है भाई साहब, सारे डोमेन्स जो उस डायरेक्शन में नहीं भी थे वो भी अलाइंड कर जाते हैं उसी डायरेक्शन में। किस डायरेक्शन में? जिस डायरेक्शन में एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड आप लगाए हो, यानी घूम जाते हैं। इसमें घूमने वाली चीज नहीं हुई है, इसमें वो इनलार्ज कर गया उसके उसी, उसी दिशा में जिस दिशा में बाहर से जोर लगाया जा रहा था। इसमें क्या हुआ, इतना जोर लगाया गया कि जो ऐसा था वो भी ऐसा हो गया कि उसी डायरेक्शन में आ जाओ। तो स्ट्रांग मैग्नेटिक फील्ड में ये कहानी होती है, डोमेन थ्योरी कहलाती है, और ये डोमेन थ्योरी फेरोमैग्नेटिक मटेरियल के लिए काम करती है, फेरोमैग्नेटिक मटेरियल के लिए काम करती है। ये भी टेम्परेचर डिपेंडेंट कहानी फेरोमैग्नेटिक मटेरियल की है। Curie's-Weiss l हमने पढ़ा है कि टेम्परेचर बढ़ाने जाने पर क्या-क्या घटनाएं होती हैं, फेरो से पैरा बन जाता है क्यूरी टेम्परेचर के ऊपर। ठीक, आप इन बातों को जान पाए हैं। अच्छा, अब इसका एक टेबल नुआ है जहां पर तीनों की प्रॉपर्टीज को अलग-अलग दिखा के फिर से आपके दिमाग में ठूसने का प्रयास किया जाएगा, क्योंकि इनकी प्रॉपर्टीज पर बड़े सवाल आते हैं। ये जल्दी से देख लेते हैं। देखिए, पहली प्रॉपर्टी यही लिखी है कि जो डायमैग्नेटिक, पढ़ लेनी डायमैग्नेटिक, जो डायमैग्नेटिक सब्सटेंस होता है उनमें magnetisation opposite, small magnetisation opposite direction में, पैरा में उसी डायरेक्शन में मैग्नेटाइजेशन थोड़ा ज्यादा, फेरो में उसी डायरेक्शन में मैग्नेटाइजेशन बहुत ज्यादा। ये सब्सटेंसेस रिपल्ड होते हैं मैग्नेट, मैग्नेटिक फील्ड में, मैग्नेट से ये अट्रैक्ट होते हैं, लेकिन फीबली अट्रैक्टेड, फीबली का मतलब बहुत कम से, और स्ट्रांगली अट्रैक्टेड मतलब बहुत तेजी से, जैसे फीबल स्टोन बोलते हैं, छोटी से कंकड़ को बोलते हैं, तो आप समझ गए स्ट्रांगली अट्रैक्टेड। अब इसकी बातचीत की थी, अगर आपने डाई ले रखा है तो नॉर्थ साउथ से नीचे उतर जाएगा, और अगर आपने पैरा ले रखा है तो ऊपर चढ़ जाएगा। और रही बात फेरो में, तो कोई लिक्विड सब्सटेंस यहां मिल नहीं रहा है, तो इसकी बात लिक्विड के केस में नहीं की गई। अगली बात देखते हैं। <coughs> अगर आप कोई मटेरियल को, डायमैग्नेटिक मटेरियल को नॉर्थ साउथ में परपेंडिकुलरली, अ, आप छोड़ेंगे तो वो अपनी एक्सेस इसके परपेंडिकुलरली अलाइंड कर लेता है, क्योंकि वो वीकर, अ, मैग्नेटिक फील्ड में जाना चाहता है। तो हमेशा जो डायमैग्नेटिक है वो खड़ से परपेंडिकुलर डायरेक्शन में चला जाएगा, और यहां पर ये एक्सेस इसकी उसकी उसी डायरेक्शन में अलाइंड हो जाती है जिस डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड है। यहां पर भी ऐसा होगा, और ये जो अलाइनमेंट है वो बहुत तेजी से होता है, वेरी रैपिडली वेरी क्विकली, खट से ऐसे हो जाएगा in case of ferromagnetic materials आप। और नॉन यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड के अंदर क्या होगा, diamagnetic substance weaker magnetic field में जाने का प्रयास करते हैं। आप इसमें पढ़ सकते हैं, वही सब लिखा होगा, स्ट्रॉन्गर टू वीकर। और यहां स्ट्रॉन्गर मैग्नेटिक फील्ड में और यहां स्ट्रॉन्गर मैग्नेटिक फील्ड में जाएंगे बहुत ही क्विकली और रैपिडली कह लीजिए आप।
बहुत तेजी से जाएंगे, करेंगे तो वही। और ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि याद रखना चाहिए परमेबिलिटी जो होती है म्यू की वैल्यू एक से कम होएगी और म्यू आर जीरो से एक के बीच में, और म्यू की value less than mu naught. Mu naught कितनी है? वैक्यूम की परमेबिलिटी। तो डायमैग्नेटिक सब्सटेंस की परमेबिलिटी वैक्यूम से कम होती है। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट और हमारे ध्यान रखने की जरूरत बनेगी। पैरा में देखिए तो यहां की जो परमेबिलिटी है वो वैक्यूम से ज्यादा होगी और म्यू आर की बात करें तो वो एक से बड़ी होती है, एक से स्लाइटली बड़ी होती है। तो one plus epsilon, epsilon is a very small positive number और म्यू इज ग्रेटर देन वन। और परमेबिलिटी बात करें फेरो की तो एक से बहुत ज्यादा, कई सौ या कई हजार तक जा सकती है। तो mu is much larger than mu naught and mu R is much greater than one. अब इसी तरह बात करते हैं ससेप्टिबिलिटी की, तो स्मॉल एंड निगेटिव होती है जैसा देख पा रहे हैं, डायमैग्नेटिक और इंडिपेंडेंट होता है टेम्परेचर से। यहां पर देखेंगे तो पॉजिटिव नंबर है लेकिन छोटा पॉजिटिव नंबर है और टेम्परेचर डिपेंडेंट कार्यक्रम है और Curie's law को फॉलो करता है। ये Curie's law है। यहां बातचीत की जाए फेरो में तो ये भी इसकी जो ससेप्टिबिलिटी है वो आपको एक से बहुत ज्यादा मिलेगी, टेम्परेचर डिपेंडेंट है और Curie-Weiss l फॉलो करता है। <coughs> Curie-Weiss l लिखना चाहिए, तो ये आपका psi is proportional to one upon T minus T C लिखा गया है। अगली बात देखते हैं, देखिए यहां पर अगर इस लिक्विड को अब रखे तो ये नॉर्थ साउथ पोल से अवे जाते हैं, क्योंकि पोल के पास में मैग्नेटिक फील्ड ज्यादा होता है और ज्यादा मैग्नेटिक फील्ड ये पसंद नहीं करते, वीकर मैग्नेटिक फील्ड में जाना चाहते हैं, तो बीच में इनका एक हीप बन जाता है, उठाव आ जाता है। और यहाँ पैरामैग्नेटिक में क्या होगा कि ये स्ट्रॉन्ग रीजन में जाना चाहेंगे, तो आप जब रखोगे तो यहाँ थोड़ा सा फैल जाएंगे, तो नीचे क्या हो जाएगा, डेप्थ आ जाएगी, गड्ढा बन जाएगा और साइड पे हीप आ जाएगा, यानी उठाव आ जाएगा, क्योंकि ये स्ट्रांग मैग्नेटिक फील्ड में जाना चाहते हैं। कौन? पैरा। और लिक्विड होता ही नहीं फेरो में, तो वहां पर लिक्विड वाली बात नहीं की जा पाएगी। In these substances magnetic lines of force are farther than in air. जो एयर में थी रखोगे तो इनको छोड़कर मैग्नेटिक फील्ड लाइन जाती है, इसमें से जाना पसंद करती हैं, इसमें से बहुत ज्यादा मैग्नेटिक फील्ड लाइन जाएंगी। और इनका जो रिजल्टेंट मैग्नेटिक मोमेंट होता है सब्सटेंस का वो जीरो होता है। इनका सब्सटेंस का परमानेंट मैग्नेटिक मोमेंट होता है एटम्स का, और these substances also have a permanent magnetic moment, इनका भी परमानेंट मैग्नेटिक मोमेंट होता है डोमन थ्योरी के बेसिस पे। हाँ, कई सारे <coughs> एक पदार्थ लेंगे, सब्सटेंसेस ना लिख के एटम लिख देते तो ज्यादा, एटम लिखे या एटम लिखते तो ज्यादा बेहतर स्थिति होती। तो आप समझ पाए, एटम का वहां बात की जाए तो उसका परमानेंट मैग्नेट नहीं होता, परमानेंट मोमेंट नहीं होता, इन दोनों में होता है। जबकि एक पदार्थ के रूप में रखा जाता है कई सारा टुकड़ा, तो उसका नेट इफेक्ट तो जीरो ही होता है। खैर, आप बात समझ पाए होंगे। अगली एक और बढ़िया चीज सामने आएगी, Hysteresis या Hysteresis लूप की बात करेंगे। अब ये, ये जो लूप बना, ये लूप है, Hysteresis का जो मतलब होता है, थोड़ी गहराई से समझें तो बोला ये जाता है कि Magnetic Induction पीछे पीछे चलता है मैग्नेटाइजिंग फील्ड के। मैग्नेटाइजिंग फील्ड का मतलब होता है जो आप बाहर से फील्ड लगा रहे हैं किसी मटेरियल के ऊपर, और Magnetic Induction जो उसके अंदर हो रहा है, ठीक, क्या प्रभाव अंदर पड़ रहा है। तो यहां पर देखिए कुछ बातें की गई हैं। ये Hysteresis है और इस Hysteresis को लूप बोलते हैं। यहां से देखिए आपने H को बढ़ाना शुरू किया, ये H है। H का मतलब होता है मैग्नेटाइजिंग फील्ड। बाहर से जो आप फील्ड लगाए हुए थे, कोई मटेरियल रखा और बाहर से फील्ड लगा दिया, उस बाहर वाली फील्ड पर आप बढ़ाते जा रहे हैं वो फील्ड और देखने की कोशिश कर रहे हैं कि भैया उस मैग्नेट में क्या प्रभाव पड़ रहा है, कितना वो चुंबक बन रहा है, कितना मैग्नेटाइजेशन वो डेवलप कर रहा है। तो हमने शुरुआत यहां से की। तो जब हमने धीरे-धीरे H बढ़ाया तो हमने देखा कि उस पदार्थ, उस मटेरियल के अंदर आई यानी मैग्नेटाइजेशन डेवलप होना, magnetization intensity, intensity of magnetization develop होने लगा और एक जगह आके सेचुरेट कर गया। उसके बाद अगर आप H बढ़ाएंगे तो इससे ऊपर नहीं बढ़ेगा। अब वहां पर हमने क्या किया, H, उसके बाद H घटाना शुरू किया। तो हमने ये उम्मीद की थी कि जब हम यहां पहुंचकर H को घटाएंगे तो ये ऐसे वापस आ जाएगा। हमने देखा नहीं, ये नहीं आया ऐसे वापस, दूसरा रास्ता पकड़ लिया। अब दूसरे रास्ते में क्या बोला जाता है, H को जब आप कम करते हो तो उतना ही Magnetic Induction की जो इंटेंसिटी है वो नहीं मिलती, वो पीछे पीछे चलती है। इसीलिए इसका नाम Hysteresis दिया गया। क्या मतलब है देखिए समझाता हूं, गहराई से समझना चाहो तो। <clears throat> जैसे मैं यहां की बात करूं, ये देखिए इतने H के लिए आपका जब आप मैग्नेटाइज कर रहे थे तो I इतना मिल रहा था, मिल रहा था ना, और थोड़ा ऊपर ले लेना चाहिए तो समझाने में आसानी होगी। <clears throat> मैं यहां ले आता हूं बेटा जी, <laughs> तो हां यहां ले आता हूं और इसको यहां रोकता हूं। देखिए यहां जब आप जा रहे थे, मैग्नेटाइज कर रहे थे, तो यहां जब H इतना किया था तो ये I की वैल्यू यहां मिल गई थी आपको इतनी। लेकिन जब वापसी आप कर रहे थे इधर से, तो जब आप यहां पहुंचे तो देखिए ये जो I है वो इतना नहीं है, यहां अटका, वो पीछे चल रहा है इससे। हम ये उम्मीद कर रहे थे कि भैया जितना कम किया वहीं पहुंचो, नहीं ये धीरे यहां पहुंचने के लिए H यहां लगेगा।
यानी H तेजी से कम हो रहा है, कम कर रहे हैं, और आई पीछे पीछे चल रहा है, लैग कर रहा है, इसी वजह से उसको Hysteresis बोलते हैं। तो कमाल या अजीब सा बिहेवियर क्या हुआ कि इसको हम जब डीमैग्नेटाइज करने लगे, मतलब इसको जब H हम घटाने लगे तो इसने एक दूसरा रास्ता पकड़ा। वो रास्ता यहां पर आपको दिखाया जा रहा है इस फॉर्मेट में। अब हम क्या करते हैं, जब H की वैल्यू हम जीरो कर देते हैं, यहां, यहां क्या है, H zero, यानी बाहर से लगने वाला मैग्नेटिक मैग्नेटाइजिंग फील्ड खत्म। उस समय भी इस मटेरियल में कुछ मैग्नेटाइजेशन रह जाता है, इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन रहता है, वो देखिए यहां दिख रहा है। और इस वैल्यू को हम बोलते हैं रिटेंट, ये देखिए रिटेंटिविटी लिखा है, यानी H zero करने पर भी इतना magnetic intensity of magnetization hold कर लिया है इसने, तो उसको रेमिनेंस भी बोलते हैं और रिटेंटिविटी भी बोलते हैं। यहां कहीं आगे लिखा होगा, अगली स्लाइड में देख लीजिएगा। तो रिटेंटिविटी है, जहां H zero है, this is known as a retentivity. अब उसके बाद फिर हम H दूसरी दिशा में लगाते हैं, निगेटिव दिशा में, ये देखिए यहां जाने लगे, तो ये आपका I घटता जाता है, जहां पर ये जीरो हो जाता है, देखिए यानी H की वो उल्टी दिशा में वैल्यू जिस जब I zero हो जाए, वो जो मटेरियल था वो पूरी तरह से डीमैग्नेटाइज हो जाए, उसके अंदर इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन कुछ ना बचे, तो इस वैल्यू को हम बोलते हैं कोएर्सिविटी। H की वो वैल्यू अपोजिट डायरेक्शन में जब हमारा इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन शून्य हो गया। फिर हम H को दूसरी दिशा में बढ़ाते जाते हैं और बढ़ाते बढ़ाते हम ऐसे पॉइंट पे पहुंचते हैं जहां निगेटिव डायरेक्शन में मैग्नेट सैचुरेशन हो जाता है आई का। फिर हम उसके बाद यहां से बढ़ाना शुरू करते हैं H और इस तरीके से यहां पहुंचता है। ये जो लूप बन रहा है इस पूरे लूप को बोलते हैं Hysteresis लूप। ये Hysteresis लूप इसलिए काम का होता है <coughs> कि ये इस मैग्नेटाइजेशन और डीमैग्नेटाइज एक मटेरियल का आपने पहले मैग्नेटाइजेशन किया, फिर डीमैग्नेटाइजेशन करके मैग्नेटाइजेशन किया, इस पूरी एक साइकिल में कितनी एनर्जी ये लॉस कर देता है वो इसी Hysteresis लूप के एरिया के बराबर होता है। जो ये I H diagram है, इसका ये जो लूप का एरिया है, ये क्या बताएगा कि एक साइकिल में मैग्नेटाइज करके डीमैग्नेटाइज करने के अंदर कितना एनर्जी लूज कर दिया है हमने मटेरियल में। तो जब भी आपको एग्जांपल के लिए बताएं, आपने देखा होगा आपकी कॉलोनी में ट्रांसफार्मर्स लगे होते हैं, हर जगह लगे होते हैं भाई, नहीं बिजली कैसे आएगी। उसमें जो मटेरियल यूज किया जाता है ट्रांसफार्मर के अंदर, सॉफ्ट आयरन वगैरह, उस ट्रांसफार्मर के लिए बिजली विभाग जब कोटेशन डालता है कि भाई हमें कॉलोनी में लगवाना है, 500 कॉलोनी में लगाना, 500 ट्रांसफार्मर चाहिए, तो जो बिजली कंपनियाँ अपना कोटेशन देती हैं उस कोटेशन में ये वो Hysteresis लूप मानते हैं, क्योंकि आपको मालूम होगा कि ट्रांसफार्मर के अंदर मैग्नेटाइजेशन और डीमैग्नेटाइजेशन बराबर चलता रहता है, एसी करंट पे काम करते हैं ना वो, तो अगर ये मैग्नेटाइजेशन डीमैग्नेटाइजेशन बराबर चलता रहेगा और ये Hysteresis लूप का एरिया मोटा बड़ा आ जाएगा, ये लूप का एरिया बड़ा आ जाएगा, तो एनर्जी लॉस इसमें ज्यादा होगा। तो इसका मतलब है ट्रांसफार्मर खुद ही पी जाएगा या वेस्ट कर देगा एनर्जी काफी देने की जगह। तो जिनका Hysteresis लूप कम रहता है, Hysteresis लूप का एरिया कम रहता है, उनको प्रेफरेंस दी जाती है। और भी कई फैक्टर होते होंगे, लेकिन ये भी एक फैक्टर रहता है। ये मैंने इसलिए लिंक्ड किया है कि आप थोड़ा इस बात को पकड़ पाएं और ये समझ पाएं कि ये जो Hysteresis लूप है ये किस काम का है, हमारे क्यों पढ़ रहे हैं। और इससे ये भी बात की जाती है कि इस Hysteresis से या Hysteresis लूप से हम सुटेबल मटेरियल भी पहचानते हैं कि परमानेंट परमानेंट मैग्नेट के लिए कौन सा मटेरियल ठीक है, इलेक्ट्रोमैग्नेट के लिए कौन सा मटेरियल ठीक है। इलेक्ट्रोमैग्नेट को डिटेल में अब नहीं पढ़ना है, सिलेबस में अब नहीं है, इतनी सी बात बस पढ़नी है, ठीक। तो ये बात अब आप समझ गए होंगे, मेरे ख्याल से काफी कुछ मैंने समझा दिया। और यही इस स्लाइड के अंदर ये बातें लिखी थी जो मैं आपको बता चुका हूं, रिटेंटिविटी क्या है, कोएर्सिविटी क्या है, वगैरह वगैरह, ये सारी बातें। और आपको ये भी समझाने की यहाँ पे कोशिश कर दी है कि जो एरिया होता है enclosed by the loop represents loss of energy during one cycle of magnetization and demagnetization. फिर ये यूनिट ऑफ आईएच लूप, ये आईएच लूप ही बना है तो ये यूनिट हो गई ampere square per metre square. फिर अगर बीएच लूप है, ये बीएच लूप में तो एरिया ऑफ बीएच लूप क्या होगा, म्यू नॉट से और मल्टीप्लाई कर देना, ये ध्यान रख लीजिए। बीएच लूप का एरिया निकालना हो जब आ जावे तो mu naught into area of IH loop, और इसी तरीके से एरिया अंडर बीएच लूप, ये तो आईएच लूप है, तो कितनी लॉस ऑफ एनर्जी होगी पर साइकिल, पर यूनिट वॉल्यूम कितना लॉस कर रहा है पर cycle per unit volume, loss of energy, जो बातचीत आपसे की गई थी। तो ये बात आप समझ पाए होंगे। इसके बाद एक Numericals है छोटा सा, बहुत ही आसान, जो हम लोग बड़े ही आसानी से देखिए इसको कर लेंगे। लिखा है the hysteresis loss for a specimen of iron weighing 15 kg is equivalent to 300 joule per metre cube per cycle. इसको ध्यान से पढ़िए, यूनिट पर यूनिट वॉल्यूम है और पर यूनिट साइकिल है। तो अगर हम टोटल एनर्जी यहां निकालना चाहें, total energy lost by volume V of the sample in time T, तो हम कैसे लिखेंगे, और उसमें नंबर ऑफ साइकिल्स एन ले लो अगर, तो W लॉस ऑफ एनर्जी हो गई Q into V into N into T। ध्यान से देखिए, Q है एक, ये जो, ये जो दे रखे हैं 300 दिए ना, तो Q वैल्यू है 300 पर यूनिट वॉल्यूम, तो वॉल्यूम से मल्टीप्लाई कर दिया। पर यूनिट साइकिल कह रहा है तो एन से मल्टीप्लाई कर दिया। पर यूनिट की टाइम की बात कर रहा था तो टाइम से, टाइम में टाइम लगा दिया, जितने भी टाइम की बातचीत की जाएगी। अब यहां पर देखिए, हम इस वॉल्यूम को अगर निकालना चाहें तो ये मास अपॉन डेंसिटी होता है। मास की बात की जाए तो 15 किलोग्राम मास लिए हुए हो, डेंसिटी दे रखी है 7500 किलोग्राम पर मीटर क्यूब, तो ये मास आ गया आपका, दिस इज मीटर क्यूब। बात समझ में आपको आई होगी। अब यहां पे W की वैल्यू Hysteresis लॉस निकालें अगर, यानी W की वैल्यू अगर निकालने जाएं तो Q की जगह 300 रख देंगे, वॉल्यूम निकाला है पंद्रह अपॉन पचहत्तर सौ इंटू नंबर ऑफ साइकिल 25 थी, और इंटू अगर हम बात करें टाइम एक घंटे की बात अगर करा जा रहा है तो, अ, find the loss of energy per hour, तो टी कितना ले लोगे, टी का मतलब हो जाएगा एक घंटा, तो T is equal to one hour. One hour में मतलब होता है 3600 सेकेंड, इसकी वैल्यू यहां पर 3600 रख दी जाए। अब इसको आप सॉल्व कर लीजिए, ये मिलेगा 54123 जूल, ये आंसर आ गया। इस तरह के छोटे-छोटे क्वेश्चंस आ सकते हैं जो बड़े आराम से आप कर पाएंगे। मैं हटता हूं, नोट कर लीजिए, अगला भी लेता हूं जो दिखाता हूं, बहुत ही आसानी से हो जाने वाला है। खैर नेक्स्ट क्वेश्चन ये लीजिए, लिखा है द कोर्सिविटी। कोर्सिविटी का मतलब याद कीजिए, एच की वो निगेटिव वैल्यू जब आपका आई जीरो हो जाता है। Certain permanent magnet is 4 into 10 की power 4 ampere per meter. The magnet is placed inside a solenoid. एक मैग्नेट को आपने सोलेनॉइड में रख मारा है, 20 सेंटीमीटर लॉन्ग है और having 700 turns and current is passed. ऐसी करंट पास की गई है कि जितना इसके पास आई था वो सब खत्म हो जावे। <laughs> तो करंट की डायरेक्शन ऐसी हो, एच की डायरेक्शन ऐसी हो जो खत्म कर दे। तो डीमैग्नेटाइज इज कंप्लीटली, डीमैग्नेटाइज कर दे, फाइंड द करंट वैल्यू। तो हम यहाँ पे करंट की वो वैल्यू निकालेंगे जिससे जो मैग्नेटिक फील्ड बनाएगा सोलेनॉइड वो इतना एच हो कि इसके पूरी चीज को कंप्लीटली डीमैग्नेटाइज कर दे। अब यहां जो एच की वैल्यू होती है I into N B जो इसका होता है, ठीक है, वो हो जाएगा H equal to N I, हम जानते हैं। और एन की वैल्यू देखो कितनी होती है, एन हो गई साहब सात सौ टन्स हैं और 20 सेंटीमीटर की लंबाई है, तो ये वैल्यू हो गई कितनी, 20 इंटू मीटर में कर दो, तो ये कितने टन डेंसिटी क्या हुई, 3500 टन्स पर मीटर एन की वैल्यू हो गई। और एच हमको दे रखा है फोर इंटू टेन की पावर फोर, तो एन क्या आ गया, H upon I sorry four into ten की पावर फोर आई अपॉन एन, और एन है पैंतीस सौ बेटा। अब इसको आप डिवाइड कर दीजिए यहां पर, आपको मिलेगा 11.5 एम्पियर की करंट। ये सवाल ये खत्म हो गया। एच और एन आई का रिश्ता पकड़ के रखिएगा, ये आई क्या थी, करंट, यहां पर सोलेनॉइड में H is equal to N I होता है, ये मैं आज ही के लेक्चर में आपको बता चुका हूं, इसको नोट कर लीजिए, मेरे ख्याल से आपने पॉज करके नोट किया होगा। फिर कुछ बातें हम लोग देखेंगे कि जो magnetic properties soft iron and steel की होती हैं उसका Hysteresis लूप बना है, ये स्टील का है, सॉफ्ट आयरन का है और ये स्टील का है, देख पा रहे हैं आप। सॉफ्ट आयरन का जो, जो यहां पर देखिए रिटेंटिविटी भी ज्यादा है, तो सॉफ्ट आयरन मैग्नेट जो नॉर्मली होते हैं these are those materials जिनका हमें लो रिटेंटिविटी, यहां, यहां ज्यादा है स्टील से, इन जनरल बात की जा रही है कि सॉफ्ट मटेरियल जो होते हैं, सॉफ्ट आयरन जो होते हैं, उनका रिटेंटिविटी भी हमको कम चाहिए होता है, कोएर्सिविटी भी कम चाहिए होता है एंड स्मॉल Hysteresis लॉस चाहिए होता है। सॉफ्ट आयरन के लिए लो रिटेंटिविटी, लो कोएर्सिविटी और काफी कम Hysteresis लॉस। और हार्ड magnetic materials में क्या है, ये सारी चीजें ज्यादा चाहिए होती हैं, high retentivity, coercivity and large hysteresis loss, जैसे कि स्टील वगैरह की बात कर रहे हैं, एग्जाम्पल के तौर पे सॉफ्ट आयरन का है, इसमें थोड़ा कंपेयर करने में ये कोएर्सिविटी का फर्क आ रहा है, लेकिन इन जनरल हम बातचीत कर रहे हैं। अब इसके बाद क्या होता है कि following conclusions can be drawn from hysteresis loop. तो retentivity of soft iron is more than the retentivity of steel. ये देखिए स्टील और उसमें कंपेयर करें तो रिटेंटिविटी इसकी इससे ज्यादा है। कोएर्सिविटी सॉफ्ट आयरन लेस है, कोएर्सिविटी इतनी है इसकी, दूसरे वाले की इतनी है, इतनी का मतलब यहां तक रोकना होगा।
एरिया ऑफ Hysteresis लूप जो है वो सॉफ्ट आयरन का कम है। इस वजह से क्यों हम लोग जानने की कोशिश कर रहे हैं जैसे हम चॉइस कर पाए magnetic materials का। तो अगर हमें परमानेंट मैग्नेटिक मटेरियल चाहिए तो परमानेंट मैग्नेट में क्या होता है कि हम लोग उसको मैग्नेटाइज और डीमैग्नेटाइज तो करते नहीं है, एक अलग से बस मटेरियल रखते हैं और हमारी कोशिश रहती है कि जल्दी से डीमैग्नेटाइज ना हो, यानी हाई कोर्सिविटी मिले। तो इस वजह से हमें क्या पसंद आता है, स्टील इसमें या उसका कोई एलॉय, जैसे हम लोग यूज करते हैं टिकोनॉल, क्योंकि वो डीमैग्नेटाइजेशन मैग्नेटाइजेशन कंसीडर नहीं करना है तो Hysteresis लूप आउट ऑफ पिक्चर हो गया। कोएर्सिविटी इसलिए इंपॉर्टेंट हो गई क्योंकि अगर उल्टा मैग्नेटिक फील्ड भी लग जावे तो भी उसको जल्दी डीमैग्नेटाइज ना कर पाए। तो परमानेंट मैग्नेट के लिए स्टील या उस जैसे एलॉय पसंद किए जाते हैं। जबकि इलेक्ट्रोमैग्नेट्स, इलेक्ट्रोमैग्नेट्स में क्या होता है, मैग्नेटाइजेशन डीमैग्नेटाइजेशन होता है। तो हमारी कोशिश रहती है कि लॉस ऑफ एनर्जी कम हो, यानी Hysteresis लूप कम मिले, तो यहां सॉफ्ट आयरन हम यूज करते हैं। और ट्रांसफार्मर वगैरह के लिए जैसे मैंने बात की टेलीफोन डायफ्राम्स के लिए, यहां मैग्नेटाइजेशन और डीमैग्नेटाइजेशन की साइकिल चला करती है, इसलिए Hysteresis लूप कम चाहिए, इसलिए हम सॉफ्ट आयरन यूज करते हैं। तो ये इसके चॉइस ऑफ मटेरियल हो गए। अब आपके लिए तीन, मैं तीन क्वेश्चन चैलेंज हमेशा देता हूं, आज भी दूंगा कि ये जो मैंने लेक्चर आज पढ़ा है, पढ़ाया है आपको, इसी पर बेस्ड बहुत तीन सरल सवाल हैं। जब तक वो सवाल ना निकले तब तक इस लेक्चर की क्या अहमियत, आप निकालिए, बताइए, कमेंट कीजिए आंसर में, अ, कम, अ, आंसर को कमेंट कीजिए, और अगर ना निकले तो यहाँ पे टाइम स्टैम्प लगा मिलेगा, झट से दो मिनट एक मिनट लगा के फंडा क्लियर कर लें। तो ये क्वेश्चन थ्री क्वेश्चन चैलेंज है बेटा। आंसर आप कमेंट सेक्शन में रखिए। Arvind Academy NEET Telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहां पर आंसर्स आपको बता दिए जाएंगे। ये रहा चैलेंज नंबर वन, पांच सेकंड का वक्त है, आप इसको सोच समझ के आंसर इसका कर दें फाइव सेकंड्स के अंदर। तो मेरे ख्याल से ये पांच सेकंड इसलिए कि वो पॉज करके आपको मौका मिले करने का। ये पहला था। दूसरा सवाल लेते हैं जो बहुत आसान है, पांच सेकंड इसके लिए भी ले लीजिए, जिसे पढ़कर फिर पॉज करके आसानी से पॉज करके आप इसका जवाब दे सकें। तो पांच सेकंड इसके लिए भी आप रख लें, मेरे ख्याल से पांच सेकंड हो गए होंगे। फाइनल चैलेंज, जो तीसरा चैनल आज चैलेंज है आपके लिए, क्वेश्चन नंबर थ्री, इसको आप करें और बताएं कि इसका आंसर आपके हिसाब से क्या होगा। पांच सेकंड का वक्त इसके लिए भी आप ले लें, मेरे ख्याल से पांच सेकंड अब तक हो गए होंगे। तो अगर ये वीडियो पसंद आया तो Arvind Academy NEET channel को आप सब्सक्राइब कीजिए फॉर टॉप क्वालिटी कंटेंट, और डिस्क्रिप्शन में कई लिंक है जो आपके काम के आप देख सकते हैं। Thank you very much, wish you all the best.